नवरात्री के पावन अउसर पर धड़क कामगार यूनियन के संस्तापक महासच्यू अभी राने के निवास्थान पर माता के दर्शन करने सभी विभागों के विभिन कलाकार हो या सभी नेतागण उपसित हुए इस मोके पर धड़क कामगार यूनियन के संस्तापक महासच्यू ने जिस तरह करोना काल में साड़े नुव हजार रिक्षाच आलोकों के लाइसस सस्पेंड किये थे उनको फिर से सरकार से वापस दिलाने की मांग किये देखिए बिग्नु जिंदी की खास रिपोर्ट नमस्कार आज नवरात्री चा सण आमचा यहां टीकाणी आमी साजरा के लेला है जस यहां वेड़ी कोरोना चा संकट सग्डिकड़े आलेला है पन त्याच वेड़ी यहां बाकी चाई रिस्टिक्शन्स ठेऊन एक मेकान पास न त्रास होने मणों आमी पन मास्क वेगरे ब पांद लेला होता तैचा मणे एक डिस्टंसिंग ठेऊन एक कत्रे होन आमी एक संकल्पना जी ठेवलेली होती पॉजिटिवीटी क्रियेट के लेली होती तैचा मणे जे लोकाना शक्य होता ती लोका एथ होती पन त्याँज बरोबर गवर्मेंटने जे नियम आखुन दिल लेले होते कि जाचा मुणे त्रास होनार नहीं आणि देवी चा दर्शना सटी एता त्याना जो आनंद होई लिया सगला गुष्ठी कटाक्षाने पालेला होते हैं आणि धड़क कामगार युनियन चा वत्तिने सुदा अभीजित रानी यानि यह जे एरेंज केलेला होते हैं सुदा बरेश्चे लोकानी इकड़े भेट दी लेली आहें आणि देवी चा दर्शन होन मनोभावे कामना हीज केलेली हैं कि कोरोना ची हीजी आलेली आये साथ त्याचा पसना लोकान चा सवरक्षन हो आणि नॉर्मल जग्णाचा जो हे रूटीन आहे ते परत चालू हो य आणि सदी चा भेट मनों बरेश्चे लेली आणि तीच प्रार्थना करत होते तर सग्ल्याना आज देवी चा अनुशंगाने आमी पन सांगु इच्चिते कि कोरोना ची हीजी सात है ती हलु-हलु नस्ट होते लोका काल्जी गेता है आणि नेमी चा जे रूटीन आहे ते देवी चा जो आशिर्वाद है तो आपलाला ही मिरील आणि मेवा ही देवी चा चरणी मिंची प्रारतना आणि सग्ल्याना परत रूटीन मदे यहून तेंचे रूटीन चालू हो ते आमी आहे करतो है नमस्कार लाइसेंसिस कैंसल हुए और ये कारवाई हमारे पूर्व ट्रांस्पोर्ट कमिशनर शेकर चिन्ने के आदेश पर हुई थी मुझे लगता है कि एक रिक्षावालों का नेता एक कामगारों का नेता होने के नाते मैंने मूल रूप से महराश्टर के ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर अनिल परव जी से इस संदर्द में मैं खुद गया हमारे नए ट्रांसपोर्ट कमिशनर मिस्टर ढाकने है उनसे ही मेरी मुलाकात हुई है मेरी संबंदित सभी उच्छ अधिकारियों से इस विशेपर मेरी प्रधिर्ग चर्चा हुई है मुझे मालूम नहीं है अभी आजकल के जो सो काल्ड यूनियन लीडर्स बहुत से बाइट दे रहे मगर यह मुद्दा कोई नहीं है हम सब यह मुद्दे को लेके गए दो अड़ाई तीन मैने से लड़ रहे और निश्चित तोर पर मैंने सरकार के तरफ जो हमारा पक्ष रखा है कि आप जो निलंबन की कारवाई जो सस्पेंशन की कारवाई की है मतलब आप उसको नोकरी से निकाल दे रहे हो मतलब आप एक पैसेंजर को बोलते हो कि मैं नहीं जा सकता कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है उनको फिलिंग का प्रॉब्लम हो सकता है सायद उनकी shift खतम होती होगी ऐसे बहुत से reasons है मगर आप direct उनका license cancel करके वो कभी भी रिक्षा चला नहीं पाएंगे इतना बड़ा दंड देना ये मुझे लगता है It is not act of the act which they are doing is not correct So मैंने संबंदित विभाग के जो उच्छे अधिकारी है उनको हमने बताया और मुझे महाराष्ट के transport commissioner ढखने जी और अनिल परब जी ने आश्वाशित किया है कि दसरा के बाद एक चार-पाच दिन में उनके उपर कुछ compounding penalty लगा कर उनको फिर इनके सब licenses review करने की दर्खास जो मैं की हूँ किये है उस पर वो सोच उचार करेंगे